सो ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ पे ये निकल के आ रही कि भारत सरकार द्वारा free fire max जो एक बैटल ग्राउंड गेम था और साथ ही साथ इंडिया में बहुत ही प्लेयर इसका खेलते थे, साथ ही साथ बहुत ही फेमस गेम था। बट अभी free fire max को इंडिया गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है by electronics and information IT act 2000। ऐसी कुछ आप लोग न्यूज़ सुन सकते हो कुछ दिनों में अपने free fire के आप मैक्स के बारे में, जो कि आप लोगों को न्यूज़ चैनल ये सब चीज़ों पे दिखाई दे सकता है। तो गाइस ऐसा क्यों है, क्या रीज़न है, साथ ही साथ क्या free fire max सही में बैन हो रहा है, इससे रिलेटेड बहुत सारे कमेंट सेक्शन में आए थे क्या भाई free fire max सही में बैन हो रहा है, आप रियल अपडेट देते हो, तो इसके बारे में फुल डिटेल बताओ क्या कुछ होने वाला है। साथ ही साथ कब इसको बैन होगा, अभी हमें गेम में टॉपअप करना चाहिए कि नहीं, गेम खेलना चाहिए कि नहीं, कैसे अगर बैन हो जाएगा तो कैसे खेलेंगे, क्या कुछ जो भी आपके डाउट होंगे सब ये डाउट गाइस आज की वीडियो में क्लियर होने वाला है। और ऐसा क्यों न्यूज़ फैल रहा है कि free fire max ban ये सब होने वाला है, सब कुछ मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना। साथ ही साथ आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार तो भाई चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करके रखो तो बेल वाले नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर देना, क्योंकि इन फ्यूचर अगर free fire max ban होता है तो आप कैसे free fire को खेल पाओगे। साथ ही साथ उससे अलावा कोई गेम या कुछ ऐसा अपडेट आएगा कि कब free fire रिटर्न ये सब आए तो आपको अपडेट मिलते रहे, क्योंकि इन फ्यूचर आपको बहुत ही काम आने वाला है। इसके लिए जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो भाई आप बात कर लेते हैं कि ये न्यूज़ क्यों फैल रहा है कि free fire max ban ये सब होने वाला है। तो मैं आप लोगों को बता दूं गाइस, ये बहुत दिनों से ऑलरेडी खबर निकल के आ रही थी कि free fire max बैन हो सकता है, क्योंकि गाइस जो free fire मेन था उसी का पेरेंट है free fire max है, कोई डिफरेंस नहीं, दोनों का सर्वर सेम था, आप लोग की आईडी भी सेम है, आप लोग सेम खेल भी पा रहे, सेम सब कुछ दिखाई देता था। सिर्फ ये लो वर्जन था या हाई वर्जन था, इसमें एच डी क्वालिटी टाइप की थी, उसमें वॉइस थोड़ा यहाँ का गेस्चर थोड़ा चेंजेस था जो कि free fire max में था। free fire नॉर्मल था, लाइक free fire अगर एक जीबी का था तो free fire max डेढ़ जीबी का, और कोई डिफरेंस नहीं था, आप सब कुछ सेम खेल पाते थे। आपके जो फ्रेंड free fire में थे वही free fire max में थे, वो भी free fire max तो अभी जस्ट लॉन्च हुआ था, अगर उससे पहले लॉन्च नहीं हुआ रहता तो इंडिया में सिर्फ free fire ही था जो कि एक टाइप का बैन हो चुका है, और उस वन टाइप का गाइस ये बैन पूरी तरीके से हो भी गया था। और फाइनली आप लोग देख सकते हो free fire को प्ले स्टोर पर नहीं दिखाई देता, free fire जस्ट मैक्स दिखाई देता है। और सबको लग रहा था कि free fire max एक दो महीने में बंद होगा, लेकिन अभी तक बैन नहीं हुआ, क्योंकि फरवरी में free fire को बैन कर दिया गया था, लेकिन अभी तक free fire max नहीं हुआ था। बट गाइज अभी ये न्यूज़ इतनी क्यों वायरल हो रही कि free fire max को भी बैन कर सकते हैं, तो गाइज इसका मेनली एक और एक रीज़न है जो कि आप लोगों को बताना बहुत ही ज़रूरी है। गाइज आप लोगों को पता होगा free fire से भी पहले पबजी गेम बैन हुआ था, जो कि one of the famous battle ground game है, आप लोगों को भी पता है। तो गाइज पबजी बैन हुआ तो फिर उसके कुछ एक साल या डेढ़ साल के अंदर बी जी एम आई नाम का गेम आया, जिससे कुछ दिन पहले आप लोगों को पता है गवर्नमेंट ने फिर से इसको भी बैन कर दिया, जो कि पबजी का पूरा डुप्लीकेट था, कुछ चेंजेस नहीं था, सिर्फ नाम भी चेंज कर दिया गया था, बैटल ग्राउंड नाम रख दिया था, और पूरा का पूरा सेम पबजी जैसा ही गेम था। जिस रीजन से भारत सरकार ने फिर इसे जो electronics and information IT act होता है जो 2000 इसके एक्ट के हिसाब से जो भी यहाँ की मतलब जो प्लेयर है या जो भी ऑडियंस खेलती है गेम को, उनकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी के साथ मतलब शेयर नहीं कर सकती किसी अदर कंट्री के साथ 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 ही साथ जो इन्फॉर्मेशन होती है इन्हें कोई भी गलत यूज़ नहीं करे, ऐसा उस एक्ट में लिखा होता है। लेकिन आप लोगों को पता है जितने भी बड़े बड़े गेम इनके मेनली सर्वर चाइना सर्वर में होता है। चाइना सर्वर में, चाइना के कंट्री का एक ऐसा रूल है कि वहाँ का जो भी इन्फॉर्मेशन होगा, डिजिटल इन्फॉर्मेशन, वहाँ की गवर्नमेंट कभी भी यूज़ कर सकती है। तो गाइस जब इनके बीच में कनेक्शन ऐसा फील आता है गवर्नमेंट को तो वो बैन कर देती है। आप लोगों को पता है पिछले साल जो कितने सारे गेम्स, कितने टिकटॉक ऐप, ऐसे टाइप के बहुत सारी चीज़ों को बैन किया गया था। इसी रूल के हिसाब से सेम गाइस ऐसा free fire को भी बैन कर दिया गया था। लेकिन गाइस free fire max भी तो सेम ही था, लेकिन अभी तक बैन नहीं हुआ था। बट अब ऐसा निकल के आ रहा है जैसे पबजी का बीजीएमआई बैन हो गया, उसे free fire का free fire max बैन हो जाएगा कुछ दिनों में। और ये कुछ दिन ज़्यादा नहीं गाइस, ऐसा बताया जा रहा है कि वन वीक से टू वीक के अंदर दिखाई दे। कोई कोई लोग तो बता रहे हैं कि कल ही सत्ताईस अगस्त को ही बैन हो जाएगा, जिस दिन free fire का फिफ्थ और इसका पीक डे होगा। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो गाइस यहाँ पे एक पोस्ट निकल के आया जो कि आप लोगों के सामने मैं दिखा देता हूँ। गाइस आप लोगों को पता है जो भी मैं आपको अपडेट्स देता है, जो भी इन्फॉर्मेशन जो कि एकदम हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होते हैं, गाइस ये डाटा माइनिंग से होता है। डाटा माइनिंग एक वन टाइप का ये चीज़ होता है जो अपकमिंग चीज़ें होती है वो पहले वहाँ पे अपडेट हो जाती है और वहाँ से हम आप लोगों के लिए नॉलेज ग्रैब करके मैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन के रूप में आप लोगों को फुल डिटेल में बता देता हूँ, जो कि आप लोगों को यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कन्फर्म निकलते हैं। सेम गाइस जो डाटा माइनिंग का जो वेबसाइट था यहाँ पे जब इसे ओपन किया जा रहा है तो यहाँ पे देख सकते हो ऐसा लिख के आ रहा है कि इसे गवर्नमेंट सरकार ने मतलब अभी हटा दिया है, क्योंकि I T act जो भी दो टू थाउजेंड है इस रीजन से इसे हटा दिया है। तो इससे ये निकल के आ रहा है कि क्या उनका जो वेबसाइट है उससे जब बैन कर दिया गया तो धीरे धीरे free fire max को भी बैन कर देगा। और गाइस ये 26 अगस्त तक इसका जो मतलब लास्ट अपडेट है फुल अपडेट निकल के आ रहा है, लेकिन इसके बाद जो अपडेट निकल के आ रहा है वो गाइस इस पर नहीं है। और इसी रीजन से गाइस यहाँ पे ऐसी खबर निकल के आ रही है कि free fire max बैन हो जाएगा। अब आप लोगों के मन में डाउट होगा भाई सही में क्या बैन होने वाला आपके हिसाब से क्या है, और साथ ही साथ सही में सत्ताईस तारीख को बैन होगा और मुझे टॉपअप विपअप करना चाहिए कि नहीं। तो मैं आप लोगों को बता दूँ गाइस, अभी आप लोगों ने गेम में अगर थोड़ा ध्यान दिया होगा तो free fire कुछ ज़्यादा ही अपने पे मेहरबान है, आप लोग को फील भी आ रहा होगा, क्योंकि गाइस ऐसी ऐसी चीज़ें जो कि free fire कभी इससे पहले इंडिया सर्वर में नहीं दिया था। आप लोगों को पता है इवोल्यूशन टोकन के जो टॉपअप करने के बदले अभी टॉपअप में दिया जा रहा है, जो कि free fire में बहुत ही रेयर था। आज तक free fire ने कभी ऐसा चीज़ें नहीं दी कि आप बस पाँच सौ डायमंड में आपको पाँच सौ एक सौ बीस इवोल्यूशन स्टोन मिल जाएंगे, इतने मिल जाएंगे कि आप लेवल फाइव तक कर सकते हो अपने इवोल्यूशन गन को। ऐसा free fire ने आज तक किया नहीं था। साथ ही साथ इससे पहले वाला जो टॉपअप था गाइस, उसमें आप लोगों को पेट भी मिल रहा था, पेट की स्किन भी मिल रही थी, पेट का इमोट भी मिल रहा था, जो कि जस्ट हंड्रेड डायमंड में मिल रहा था, जो कि एक बहुत ही रेयरनेस चीज़ है, ये भी दिया गया। उससे पहले आप लोगों को हंड्रेड डायमंड में एक्टिव स्किल कैरेक्टर मिल रहा था, सब कुछ मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें जी की free fire ने जो कि इम्पॉसिबल लगती थी। उसी के साथ साथ यहाँ पे आप लोगों का क्रिमिनल बंडल ये सब रिटर्न आने से आया, उसी के साथ साथ उसमें आप लोगों को अच्छे खासे डायमंड टॉपअप का भी इवेंट दिया गया, जिसमें आपको hundred percent bonus diamond top up दिखाई दे रहा था। ये सब चीज़ें आपने ऑलरेडी गौर की होगी ध्यान से। तो ये बहुत ही रेयर थी इंडिया सर्वर में, लेकिन अभी ये किया जा रहा है। साथ ही साथ पिंक डायमंड इवेंट जैसे इवेंट भी दिए जा रहे हैं, जो कि एक रेयर बनाती है free fire गेम को भी इंडिया सर्वर में, क्योंकि free fire इतना कभी मेहरबान था नहीं। तो यही गाइस मेन रीज़न है कि free fire को बस यहाँ पे आप कमाना है, क्योंकि उनको भी पता है कभी ना कभी जैसे बीजीएमआई बैन हुआ, उससे हमारा भी एक दिन आएगा जिस दिन हम लोग बैन हो जाएंगे।
और उनका पूरा धंधा अभी के लिए बंद हो जाएगा। तो इसी इस रीजन से मैं आप लोग को अभी भी सजेस्ट करता था, पहले भी करता था कि टॉपअप विपअप मत करो, हैशटैग नो टॉपअप भाई आपके भाई ने ये सब चलाया था और इसका बहुत ही फ़ायदा हुआ था। बहुत लोगों ने यहाँ पे टॉपअप विपअप करना भी छोड़ दिया था। गाइस आप भी कमेंट करना कि आप लोग ने आज तक कितने गेम में टॉपअप किए, क्योंकि गाइस अब ये गेम बैन भी हो जाएगा तो आप भी जानते हैं आपके जितने भी पैसे रहेंगे सब लॉस हो सकते हैं। अपना कमेंट सेक्शन में जो बताना। और साथ ही साथ गाइस अभी मैं आप लोग को एक ही चीज़ सजेस्ट करूँगा फिर से कि आप लोग टॉपअप ना करो जितना हो सके, क्योंकि कुछ भरोसा नहीं है, आप लोगों को भी पता है। और रही या जो अपना जो जो अच्छी चीज़ें आ रही है तो गाइस ये फिर से रिटर्न आ जाएगी, आप लोगों को पता है जो एक बार रेयर थी वो फिर से चीज़ें रिटर्न हो रही है। तो ये नहीं कि अगर खरीदोगे नहीं तो कुछ ऐसा हो जाएगा। मेरा यही मेनली सजेस्ट होगा कि आप लोग अभी टॉप अप मत करो। और रही बैन बिन की, तो गाइस इसका हाँ कंफर्म मेरे हिसाब से भी यहाँ पे 80 टू 99% मुझे भी लग रहा है कि ये बैन हो सकता है। देखते हैं क्या कुछ होता है इन फ्यूचर, अगर कोई अपडेट मिलता है, गवर्नमेंट कुछ अपडेट इससे रिलेटेड देती है कोई, तो मैं आप लोगों को सबसे पहले बता दूंगा। तो जस्ट आपको क्या करके रखना है, चैनल को सब्सक्राइब जो उसे करके रखना है और बेल वाले नोटिफिकेशन कॉल पे सेट कर देना है, जिससे आप लोगों को अपडेट मिलते रहे कि free fire कब आएगा या बैन होगा, क्या कुछ होगा, जो भी इन फ्यूचर अगर अपडेट्स हो तो आपसे मिस आउट ना हो। तो I hope guys आप लोग समझ गए कि क्या कुछ किस रीजन से free fire max ban भी इनका प्रॉब्लम चल रहा है और क्या कुछ आपको करना है। तब भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए कमेंट करके जोर से पूछना। साथ ही साथ गाइस इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी बहुत शेयर कर दो, जो कि जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दो। Facebook, सोशल मीडिया, Instagram मुझे भी फॉलो कर लो डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर भी मैं आपको अपडेट देते रहूँगा। इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि गाइस ये अभी अपने फ्रेंड को भी शेयर कर दोगे तो वो भी टॉप अप विपअप से रुक जाएगा, जो उसके पैसे वेस्ट नहीं होंगे। साथ ही साथ आप किसी की भलाई कर दोगे तो जो से उसे भी शेयर कर देना और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर देना। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.